सब्सक्राइब कीजिए AmanXtreme को और बेल आइकन दबाइए, जिससे कि आपके पास लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आ जाएं। ये है dominar two fifty, जिसका डिज़ाइन हमें पूरी तरीके से इंस्पायर्ड मिलता है dominar four hundred से। इसमें हमें नया कलर रेड मिलता है और ब्लैक, वहीं डोमिनार में हमें ग्रीन कलर मिलता है और ब्लैक, तो ब्लैक इन दोनों में कॉमन है। dominar two fifty में हमें ऑलमोस्ट सारे स्पेक्स इंजन को और टायर्स को छोड़ के dominar four hundred से ही मिलते हैं। डिज़ाइन में हमें इसमें एक तो रेड कलर मिलता है, उसके साथ ही जो टायर का साइज़ है वो थोड़ा सा छोटा है, इंजन का साइज़ थोड़ा छोटा है, और टैंक के ऊपर जो पैड दिया गया है, मतलब जो राइडर और टैंक के बीच में जो पैड होता है, जो स्टिकर होता है एक, वो हमें इसमें मिलता है जो dominar four हंड्रेड में नहीं मिलता। इसके सिवा बाकी सारे स्पेक्स ऑलमोस्ट सेम है, आप देख के बता नहीं सकते कि dominar four हंड्रेड है या dominar two fifty है। नई dominar two fifty हमें रेड कलर में मिलती है, वहीं dominar four हंड्रेड हमें ग्रीन कलर में मिलती है। इन दोनों में ब्लैक कलर जो है वो कॉमन रहेगा। सीट इन दोनों की बिल्कुल सेम है, तो टू फिफ्टी सी सी में सबसे ज़्यादा कंफर्टेबल होने वाली है dominar two fifty, क्योंकि जो के टी एम है उसकी सीट इतनी कंफर्टेबल नहीं है। Husqvarna की भी सीट आपको राइडर और पिलियन दोनों के लिए कंफर्टेबल नहीं मिलेगी। वहीं dominar two fifty की काफ़ी चौड़ी सीट है, तो आपको राइडर और पिलियन दोनों के लिए काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल सीट मिलने वाली है। dominar two fifty के अलॉयज़ और इसका एग्जॉस्ट, डबल पॉट एग्जॉस्ट हमें इसमें मिलता है, वो बिल्कुल हमें dominar four हंड्रेड जैसा ही मिलता है, तो आप सिमिलर एग्जॉस्ट नोट एक्सपेक्ट कर सकते हैं। टू फिफ्टी सी सी का इंजन है तो आपको बिल्कुल सेम तो नहीं मिलेगी, बट उसी टाइप की एग्जॉस्ट नोट आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं dominar two fifty से। dominar two fifty में हमें टू फोर्टी नाइन सी सी का सिंगल सिलेंडर इंजन मिलने वाला है, liquid cooled six speed gear box पे चलने वाला। जिस तरह की हमें dominar four हंड्रेड में मिलता है वैसा ही इसमें भी हमें लिक्विड कूल्ड इंजन मिलता है। ये हमें अप्रॉक्सीमेटली थर्टी पी एस की पावर प्रोवाइड करके देगा, जिस तरह K T M Duke two fifty में हमें मिलती है थर्टी पी एस की पावर, उतनी ही पावर ये बाइक हमें प्रोवाइड करके देगी, क्योंकि जो कोर इंजन है वो सेम है। Husqvarna, Duke two fifty और dominar two fifty तीनों का जो कोर इंजन है वो सेम है। dominar four हंड्रेड की तरह हमें इसमें ट्रिपल स्पार्क इंजन नहीं मिलता, हमें इसमें ट्विन स्पार्क प्लग मिलता है। सस्पेंशन सेटअप हमें फ्रंट में इन्वर्टेड फोक्स और रियर में मोनोशॉक सस्पेंशन dominar four hundred वाला ही मिलेगा। और जो Brakes हैं फ्रंट में थ्री हंड्रेड एम एम की डिस्क प्लेट, रियर में टू थर्टी एम एम की डिस्क प्लेट और ए बी एस हमें इस बाइक में मिलेंगे। बट जो टायर है वो हमें dominar four हंड्रेड वाले नहीं मिलेंगे। टायर में हमें फ्रंट में इसमें हंड्रेड बाई एट्टी का सत्रह इंच का टायर मिलेगा और रियर में मिलेगा वन थर्टी बाई सेवेंटी का सत्रह इंच का टायर। ये टायर dominar फोर हंड्रेड से छोटे होने वाले हैं, क्योंकि डोमिनार में मिलते थे हमें वन फिफ्टी सेक्शन का टायर और इसमें मिलेगा वन थर्टी सेक्शन का टायर। जो टायर साइज़ हमें एन एस टू हंड्रेड में मिलता था वही टायर साइज़ हमें dominar two fifty में मिलेगा।
हमें इसमें फ्रंट में एल ई डी हेडलैम्प्स मिलते हैं सेम dominar four hundred वाले, तो नाइट विजिबिलिटी काफ़ी ज़्यादा अच्छी होने वाली है। जो रियर लाइट है, इसकी रियर लाइट हमें जो dominar four hundred में मिलती थी एल ई डी लाइट वही मिलती हैं। ये एक सिग्नेचर लाइट है जो पल्सर में शुरू से चली आ रही है, उसी का थोड़ा सा मॉडिफाइड वर्जन हमें मिलता था dominar four hundred में और वही सेम हमें मिलेगी dominar two fifty में। dominar two fifty का जो इंस्ट्रूमेंट कंसोल है वो फुली डिजिटल है, dominar four hundred वाला ही है। हमें इसमें डिजिटल टैकोमीटर और स्पीडोमीटर मिलता है। इसके सिवा हमें इसमें ट्रिप मीटर, डेट और टाइम का ऑप्शन मिल जाता है। उसके नीचे मीटर जो है वो आपको मिलता है टैंक के ऊपर, जिस तरह dominar four hundred में मिलता है बिल्कुल उसी तरह।